भाई, मोटो ने न दो बहुती तगड़े फोन लाँच करें बजट में, एक है G54 और एक है G84, दोनों 5G फोने और दोनों बजट में आते हैं, और एक फोन को मैं यूज़ करता है और दूसरे फोन को गोविंद यूज़ करें तो भाई, इन दो फोन को आज हम डीटेल कंपैर देखो यार मैं बजाता हूँ, इसका डिस्प्ले ना, ये P OLED है, बेसिकली प्लास्टिक OLED दिस्प्ले होती है, अब इसे फाइदा ही है कि आपको जाद अच्छे colors मिलते हैं, contrast ratio बहुत अच्छा होता है, जब आप content दिखोगे तो आपको बहुत तगड़ा experience मिलता है, और जो आपको outdoor में, वैसे दोनों visible है, ऐसा तो नहीं बोलूग कि ये भी visible नहीं था, लेकिन आपका जादा brighter था, मैंने खुद भी यूज करके देखा था, तो display के मामले होता मैं बोलूगा, ये winner है, G84 बेटर है, लेकिन एक चीज है, आपके में शायद in-display fingerprint sensor भी है, वो भी possible हो प unlock करने के लिए, इस मामले में इसका भी मुझे काफी fast लगा, वैसे तो इसका side fingerprint sensor है, और ये काफी fast और accurate भी में लगा, और इसका बोशने ठीक है, मतलब, power buttons मैं बोलूँगा, थोड़े जादा ऊपर लगे मेरे को, लेकिन phone का overall size भी थोड़ा compact है, लेकिन फोन का overall size भी थोड color identified brand है, जो बहुत सारे colors को color of the year वगरा के awards देती है, लोग comment में पूछ भी रहते हैं कि भाई, इसको remove कर सकते हैं, भाई, जब मैंने first time इसको unbox कहना, मेरे को यही था कि मैंसे निकालता हूँ, निकालता हूँ, निकालता हूँ, निकलता हूँ, निकलता हूँ, निकलता हूँ पिर वो हो जादा chip off, क्यों नि, नि, उस मामले में एक चीज है, कि मेरे सबसे मैं thickness देख रहा हूँ, दोनों phone का almost similar है, लेकिन आपके में 5000 mAh बैटरी है, तो यह मोटो ने बहुत ही अच्छा गाम कर रहा है, कि इतने similar form factor में आपको 1000 mAh बैटरी देख में को मिल जाता है, तो जाता है, तो यह भी पुरानी है, कहां ले जाना है इतना भारी phone, भारी है, बारी है, 192 g तो इस से तो 1000 mAh के साफ से लिए, यह पिर बैटरी जाता होगे, यह पिर लाइट फोन यह पिर लाइट फोन, यह तो जनता बता सकते है एक पतला phone with 5000 mAh, यह 5000 mAh बार बहुत है, यार लास्ट यर मेर को बिलुकुल पसंद या था कि हर कोई बीजार के अंदर 695, 695, 695 और सच बता हूं बहुत लिमिटेशन इस चिपसेट की इस साल जब है मैं बहुत थोड़ा सा शॉक में गया कि यार इस फोन के साथ 695 समझ में निया मुझे लेकिन जब मैं इसे यूस कि तो भाई जो experience है बहुत अच्छे सा उप्टिमाइस किया गया है UI के साथ इसके प्रोसेसर को और जो usage है कहीं भी मुझे ऐसे lags, bugs जो है वो देखने को नहीं मिले लेकिन तुम्हार एक नया चिपसेट है 70-20? 70-20, 6NMP. जैसा? तो मेरा भी मैं बोलूँगा काफे similar performance रहा है और सबसे मेरे को लग रहा है main majority मैं विन बोलूँगा कहा मुट्रोला ले जा रहा है वो इसके stock UI को लेकि मतलब जो almost stock UI दे रहा है इसलिए जो 695 है या फिर हमारा 70-20 है similar perform कर रहा है और अच्छा perform कर रहे है और main चीज किया ना कि पहले मेरे को लग रहा था कि शायद एक साल पुराना चिप है तो 720 बीट कर देगा बट ऐसा नहीं था जब हमने benchmark run करें तो हमने वही देखा कि N2 2 में एकदम लखक same score आ रहा था मेरा 8GB RAM में था और आप 12GB है और वह भी चीज मतलब काफी हमें यह शॉकिंग लाग कि हर बार जो नया चिप आता है ज़रूरी नहीं कि वह better हो मतलब लोगों लगता है कि यह नया रखा है तो सकता यह नया हो तो better हो बट ऐसा नहीं होता है पुराने चिप अब भी capable है तो ओवराल यह है कि गेमिंग या फिर नॉर्मल डे-टो टेशिव में आपको एक्टम परफॉर्मेंस में उसमें कुछ पी जादा चेंज नहीं है तो हाँ उस पर आपका दोनों फोन आपका capable है तो फिर सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि भाई प्राइज में कि उतना फ प्लास्टिक बैग भी नाज को बेशक प्लास्टिक बैग बैटरी वाज़े से हैं अच्छी है और मोटरला के सथी चीज़ वह ज़ाधा बैंड जाए अप्शन देता अब क्यूंकि अब क्नेक्टिविटी की बात करें तो यहां पर आपको ना वी ओ नर भी मिल जाता है ले अमें तो आउटपूट भाई अल्मोस्ट सिम्ले लगा वाएस में मिल जाता है आपको वाएस में मिल जाता है और 16,000 रुपे के फोन में वाएस मिल जाता है जहां पर जाता तर फोन अपने फोन में से हटा रहे हैं यहां तक कि iqoo Z7 Pro जो करीबन 27,000 रुपे का नहीं 25,000 र आपक नहीं कि भाई छेले लाएक क्यल सकता है तो वह चीज है बस आपको यह कामरा अगर है वही ओलें करें अब करें तो अभी बहुत यह नहीं कर सकते हैं खोश्मेंट नहीं कर सकते हैं και अबसे हैं आपको सबसे पहली चीज तो अवरागों चारा यह एक अपना वासी पर और OLED डिस्प्लेइज हमेशा कम बैटरी कंजूम करती है अगर LCD से कंपेर करें तो तो आपको यहां पर बैटरी मुझा तो अच्छा मिला है क्योंकि जिस तरह का यूसेज मैं कर रहा हूं और करीबन साथ गंटे का स्क्रीन ऑन टाइम इसने अभी तक दिखाया मुझे और चार चारजर है बॉक्स में सबसे अची बाइब चारजर है बॉक्स में तो फिर वर्ट की बात करते हैं मतलब अगर हम वैल्यू मतलब वो देने प्राइस तो फ़र्में की बात करें तो मेरे साब से अगर 16,000 तक में ले रहे हैं और कार्ड ओफर्स के आथ लागे यह 15 के नीचे लागे है 15,000 वे में आपको फोन दे रहा है मालो 15-16,000 वे में तो यहां पर आपके पास यह बहुत अच्छा डिवाइस है बजट सेग्मेंट में क्योंकि आपको 5G मिल जाता है पहली चीज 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 की कमी थी वो है क्लीन यूई जो माई UX है इतना क्लीन होता आपको आल अच्छे लगे है अगर 12-256 में आते हैं तो मेरे साब से वह जादा बेटर वेल्यू फर मनी रहेगा क्योंकि साथ हजार रुपय का डिफरेंस रह जाता है क्योंकि उसमें एक ही वेरियंट है तो मेरे साब तब वो लेना चाहिए क्योंकि आपको इसमिलर पोइम सेलता है अब रिखाल से हम लोग उने सॉल्व कर दिया जवाब दे दिया फिर भी कोई रहे गया तो आरे कमेंट से पूछे ना हम रिप्लाइ करने ही कितने क्वेश्चन थे इसको लेकर एक तुझ जिस भाई नहों कॉमेंट किया था I hope उस तक ही वीडियो पहुच जाए और उसको जवाब भी मिल गया हो अगर वीडियो आपको काम का लगा तो लाइक करें शेयर करें अभी नब और मेरे बहुत सारे परसे चैनल लिए चीक है यही पर मिलेंगे आपको आगे चल करके तब लग आप और वीडियो दिखते रहें और सब्सक्राइब कर लिजिए जागरन कि तेको